ओम स्यान्तिम हम सभी राजयोग का अभ्यास करते हुए परमानंद का अनुभव करते हैं लेकिन ये परमानंद उन्हें सर्वाधिक प्राप्त होता है जिनका मन और बुद्धी एकाग्र हो जाते हैं एकाग्रताई संसार में पहले से ही एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट रहा है कोई मनुष सहज एकाग्र हो पाता है, कोई बिलकुल नहीं हो पाता है लेकिन एकाग्र होने के लिए जहां और बहुत सारी बाते आवश्चक हैं वहीं इस्वरिये नसा भी इसमें एहम भूमी का निवाता है हमें अपने चित को इस्वरिये खुमारी से भरबूर करना होगा ब्रह्मा बाबा जैसे सदा इस नसे में रहते थे मैं गौडली स्टूडेंट हूँ बहुत बड़ा नसा था उनको ये भविस्व में मुझे नाराण बनना है विस्व महराजन बनना है इस इस्वरिये नसे ने उनको सच-बैफिक्र बात्सा बना दिया था इस्वरिये प्यार में मगन कर दिया था एक आगरता में परफेक्ट कर दिया था हम भी इस्वरिय नसे में रहें कौन पढ़ाने आया है हमें किसने आकर हमें सत्य ग्यान दिया है सबेरे सबेरे स्वयम भगवान परमशिक्षक बनकर हमें पढ़ाने आता है तो स्वयम भगवान पढ़ाते हैं और हम godly student हैं ये नशा जितना अधिक से अधिक हमें रहेगा पढ़ाई पर उतना ही हमारा attention रहेगा उतना ही हमें इस इसवरी एक ज्यान के अनमौल रतनों की value भी होगी नहीं तो कईयों को ये ज्यान बिलकुल साधारन लगता है वही तो आत्मा की बात है लेकिन आत्म जान तो अतिगुये है ये अनुभव होने लगेगा हमें अपने भविश्च का नसा भी बाबा की तरह ही रखना है हम ये नहीं कहेंगे के हमें पता नहीं है हमें पता है हम भी महाम देवता बनने वाले हैं अपने देव स्वरूप को जितना जाद हम इस परती में लाएंगे हमारे अंदर देवत उतना ही आता जाएगा देवत तो निखरता जाएगा हमें ये नसा चड़ा रहे के ये देह छोड़ कर मैं भी बहुत बहुत दिव्यता से भरपूर पवितरता से संपन देवता बनूगा अपना देव स्वरूप बार बार यादाता रहे जैसे कि हमारे सामने खड़ा है बहुत सुंदर अनुभोंगे और भी बहुत सारे नसे हमें अपने अंदर रखने हैं कोन मुझे साथ दे रहा है कोन मेरी जीवन नईया का खिवया बना है किसने मुझे काहा है बच्चे सारे बोज मुझे दे दो मैं तुम्हारे साथ हूँ किसने हमें काहा है बच्चे तुम चिंता न करो मैं जो हूँ मैं जो बैठा हूँ तुम बेलकुल बेफिकर बादसा बन जाओ तो हम इस वरी एक खुमारी में चलें इस वरी एक खुमारी में रहें बोलें भी तो हमारे बोल से हमारा इस वरी ए नसा परतक्स जलगता हो लेकिन ध्यान रहे ये नसा बहुत सुक्स्म है ये बोलने का नहीं है हम बार-बार दूसरों को बोलेंगे हमें भगवान मिला है हमें भगवान पढ़ाता है तो लोग सायद उतना इस भात को सुईकार न कर पाएं लेकिन हम सुक्स्म रूफ से जितना इस नसे में रहेंगे उतना हमारे चेहरे पर एक रोनक रहेगी, एक रुहाव रहेगा तो आज सारा दिन हम इसी स्वरिय नशे का अभ्यास करेंगे ज़दो हमने कहे मैं गौडली स्टुडेंट हूँ स्वयम भगवान ने हमें सत्त ग्यान दिया है बहुत बड़ी संपूर्णता की डिगरी हमें मिलने जा रही है जो डिगरी वास्तों में बहुत बड़ी होगी संसार में किसी को भी ये डिगरी प्राप्त नहीं है दूसरा, मुझे भविस्थ में एक महान देवता बनना है इसको याद रखेंगे और इसके साथ साथ प्रेक्टिस करेंगे फरिष्टा सो देवता बनने की बस यह अभ्यास करें मुझे फरिष्टा बनकर घर जाना है और देवता बनकर वापिस आ जाना है कितनी सुन्दर बात है ऐसा कौन होगा जो फरिष्टे बनकर घर की और उडान भरें और धरा पर आएं तो देवता बन जाएं भरपूर देवता संपन देवता ये अभ्यास हमें बहुत लाइट करेगा हमारी समस्याओं को हल करेगा हर घंटे में एक बार एक मिनट के लिए अपने फरिष्टे स्वरूप और देवता स्वरूप को सामने रखेंगे उसका अभ्यास करेंगे और सारा दिन डबल लाइट होकर दिन चरिया को व्यतीत करेंगे तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम चान्ति